दोस्तों, चीन के लिए भारत ने बढ़ाई मुसीबत, चीन की बड़ी टेंशन, चीन को लगा बड़ा झटका। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं TodayHindustanNews. जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर जब से भारत और चीन के बीच तनातनी हुई है, तब से भारत ने चीन के खिलाफ राजनीतिक, कूटनीतिक और सैन्य स्तर पर सभी तरह से कार्रवाइयाँ की है। वहीं दोस्तों बात कर ली जाए तो भारत इन दिनों चर्चाओं का और भी ज़्यादा विषय इसलिए बन गया है क्योंकि बात कर ली जाए तो Pangong Lake पर, जी हाँ दोस्तों, Pangong Lake पर marcos Commando की तैनाती कर दी है। वहीं दोस्तों आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आखिरकार marcos Commando क्या होता है। तो दोस्तों बता दें कि marcos Commando कुछ ऐसे नेवी के स्पेशल कमांडोज होते हैं जो कि समुद्र के तल की गहराइयों तक, जी हाँ, समुद्र के तल की गहराइयों तक जाकर ऐसे ऐसे काम और कारनामे कर दिखाते हैं जो कि नामुमकिन सा होता है। वैसे दोस्तों बात कर ली जाए तो इन कमांडोज को तकरीबन अढ़ाई साल से तीन साल की ट्रेनिंग दी जाती है और इन्हें इस सक्षम और लायक बनाया जाता है कि वह समुद्र में ही नहीं, जी हाँ, समुद्र के तल की गहराइयों में ही नहीं, बल्कि वह किसी भी क्षेत्र में, यानी कि चाहे वो थल पे हो चाहे वायु में हो, किसी भी क्षेत्र में वो लड़ने में और दुश्मनों को मार गिराने में सक्षम रहते हैं। वैसे दोस्तों वह किसी भी परिस्थिति को झेल सकने में वो उसके काबिल होते हैं। और यहाँ तक कि दोस्तों इनकी ऐसी ट्रेनिंग होती है जिसमें से एक हज़ार सैनिक, जी हाँ दोस्तों बात कर ली जाए अगर एक हज़ार सामान्यतः जो सैनिक होते हैं उनमें से मात्र एक ही marcos Commando बन पाता है। वैसे दोस्तों बात कर ली जाए तो अढ़ाई तीन साल की ट्रेनिंग के बावजूद भी इन्हें का अपनी पहचान को छुपा कर रखना पड़ता है। वहीं दोस्तों आप लोगों को ये भी बात जानकारी के लिए बता दें, ये कमांडोज ऐसे होते हैं जो कि किसी भी परिस्थिति को झेल सकते हैं। और यहाँ तक कि आप लोगों को ये भी बता दें कि मुंबई में, जी हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र में छब्बीस से ग्यारह का जो टेररिस्ट अटैक हुआ था, जी हाँ दोस्तों छब्बीस ग्यारह वाला जो टेररिस्ट अटैक हुआ था, उस अटैक में बहुत सारे लोगों की जो जानें हैं इन्हीं marcos कमांडोज ने बचाई थी। तो दोस्तों बात कर ली जाए तो इन्हें इन्हें ही बुलाया गया था। वैसे दोस्तों बात कर ली जाए तो Pangong Lake में इन्हें ही हायर किया गया है और बात कर ली जाए तो इन्हें बहुत जल्द बोट्स भी दे दी जाएगी, जिसकी मदद से ये पूरे Pangong Lake पर और साथ ही साथ चीन की हरकतों पर भी नज़र रख पाएंगे और साथ ही साथ चीन की हरकतों का मुंह तोड़ जवाब भी दे पाएंगे। वैसे दोस्तों आपको ये भी जानकारी के लिए बता दें कि वायुसेना के स्पेशल कमांडो, गरुड़ कमांडोज और आर्मी के पैरा स्पेशल कमांडोज पहले से ही तैनात किए गए हैं। तो दोस्तों छः महीने पहले ही गरुड़ कमांडो और पैरा स्पेशल कमांडोज पहले ही तैनात हैं आर्मी के। और बात कर ली जाए तो अब marcos Commando भी तैनात किए गए हैं Pangong Lake पर। तो दोस्तों इस तरह से जल सेना, थल सेना और वायु सेना, यानी कि सभी में स्पेशल फोर्सेस ही तैनात किए गए हैं, जिसकी वजह से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर अगर किसी भी तरह की हरकत करता है चीन तो उसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वहीं दोस्तों आपको ये भी बता दें कि इंडियन ओशियन में, हिंद महासागर में भारत चीन पर नज़र रखने के लिए क्या-क्या कर रहा है।
वहीं दोस्तों भारत ने चीन पर नज़र रखने के लिए इंडियन ओशियन में बात कर ली जाए तो मालदीव, जी हाँ दोस्तों मालदीव को आप जानते होंगे, वो छोटा सा देश है। वहीं दोस्तों जितने भी समुद्री इलाकों में जितने भी छोटे छोटे देश हैं, श्रीलंका हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे म्यांमार हो, इन सभी के तटीय सीमाओं पर रडार सिस्टम लगाने की बात रखी है। वैसे दोस्तों इन तटीय सीमाओं पर अगर रडार सिस्टम लगाया जाता है तो इससे चीन की गतिविधियों पर नज़र रखी जा सकेगी और और वहीं इन देशों के साथ दोस्ती की एक मजबूत कड़ी भी जुड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, आपको ये भी बता दें कि भारत की तरफ से चीन को एक काफ़ी बड़ा इशारा है कि भारत मालदीव, श्रीलंका और बांग्लादेश और साथ ही साथ म्यांमार, दोस्तों इन सभी देशों के तटीय सीमाओं पर भारत रडार सिस्टम लगाकर चीन को बुरी तरह से घेर सकता है। वहीं दोस्तों आपको ये जानकारी के लिए बता दें कि मालदीव के रक्षा मंत्री हैं मारिया दीदी, और वहीं दोस्तों आपको ये भी बता दें कि श्रीलंका के, जी हाँ दोस्तों श्रीलंका के एक रिटायर्ड जनरल हैं, मेजर हैं, इनका नाम है कमल गुनारत्ने। जी हाँ दोस्तों उन्होंने और भारत के, जी हाँ दोस्तों अजीत डोभाल जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो हैं, उन्होंने लोगों के बीच, जी हाँ इन तीन लोगों के बीच कोलंबो में, जी हाँ दोस्तों कोलंबो में जो कि श्रीलंका के पास ही है, यहाँ पर बैठक हुई और त्रिपक्षीय बैठक होने के बाद एक नई बात सामने आई कि किस तरह से हम China को घेर सकते हैं। सबसे पहले आपको ये बता दें कि आप लोग नक्शे पर नज़र दे सकते हैं किस तरह से ये है China. जी हाँ दोस्तों ये China है ठीक इंडिया के बगल में। जी हाँ दोस्तों आप देख सकते हैं ये हुआ इंडिया, ये हुआ China, और बात कर ली जाए तो ये हुआ China का, इस तरफ देख सकते हैं ये South China Sea जिस तरफ वो China कब्जा करके बैठा हुआ है। वैसे दोस्तों बात कर ली जाए तो इस तरफ भी काफ़ी सारे देशों, वियतनाम हो हुआ, फिलीपींस हुआ, इन सब सिंगापुर हुआ, या कई सारे देश हैं, मलेशिया हुआ, इन सभी देशों से China का पंगा चल रहा है। लेकिन दोस्तों बात कर ली जाए तो रडार सिस्टम लगने के बाद ये होगा कि China जो है सो सारा सामान जो एक्सपोर्ट करता है इन्हीं क्षेत्रों से करता है। यहाँ से अपना आम, बात कर ली जाए तो यहाँ से, यहाँ समुद्र का, यहाँ से यहाँ पे इसका बंदरगाह है, यहाँ से सारे सामान जो होते हैं सो मतलब यहाँ से निकलते हैं China के, और फिर यहाँ से होते हुए सिंगापुर और मलेशिया या इंडोनेशिया और एशिया के बीच, जी हाँ दोस्तों इंडोनेशिया, मलेशिया और इंडोनेशिया से बीच होते हुए बात कर ली जाए तो ये इधर से निकलते हुए कहीं भी दुनिया के किसी भी कोने में उसका सामान एक्सपोर्ट होता है। तो दोस्तों इस तरह से China पर उनकी गतिविधियों पर नज़र रखने के लिए और आगे चलकर उस पर पाबंदी लगाने के लिए ये भारत सरकार ने कदम उठाया है। दोस्तों बात कर ली जाए इन सभी के तटीय सीमाओं पर, जी हाँ दोस्तों भारत सरकार ने इन सभी के तटीय सीमाओं पर जो है सो रडार सिस्टम लगाना है और रडार सिस्टम लगाकर चीन की गतिविधियों पर नज़र रख पाएगी भारत सरकार। दोस्तों इसको लेकर मालदीव की गवर्नमेंट से, श्रीलंका की गवर्नमेंट से और बात कर ली जाए तो भारत सरकार खुद, जी हाँ दोस्तों, इसको लेकर त्रिपक्षीय बैठक की है। और इस बैठक में नया बयान भी सामने आया है, जिसमें बयान में कहा गया है कि तीनों देश हिंद महासागर में ज्वाइंट एक्सरसाइज, समुद्री सुरक्षा और आने वाली चुनौतियों पर मिलकर काम करेंगे। आतंकवाद, मनी लॉन्ड्रिंग, क्लाइमेट चेंज और ड्रग्स तस्करी को रोकने पर भी बात हुई है। इसके अलावा बात कर ली जाए अजीत डोभाल जो कि इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, उन्होंने श्रीलंका के प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे से भी मुलाकात की और शुक्रवार को कोलंबो पहुंचे और अजीत डोभाल का श्रीलंकाई सेना के कार्यवाहक चीफ ऑफ Defense स्टाफ और commander lieutenant general Shavendra Silva से जोरदार, जी हाँ शवेंद्र सिल्वा ने जोरदार स्वागत किया। तो दोस्तों इस तरह से भारत और श्रीलंका के बीच जो रिलेशनशिप बिगड़ रहे थे वो भी काफ़ी अच्छे होते जा रहे हैं। वैसे दोस्तों भारत लगातार चीन पर राजनीतिक, कूटनीतिक और सैन्य स्तर पर, जी हाँ दोस्तों, हर तरह से उस पर कार्रवाई करते हुए नजर आ रहा है और लगातार अपना दबदबा बनाते हुए नजर आ रहा है। वैसे दोस्तों आपका क्या कहना है हमारे भारत के उन वीर सैनिकों को लेकर जो कि लगातार हमारे देश की रक्षा करने के लिए अपने जान हथेली पर लिए हुए देश की सीमाओं पर खड़े हैं? और साथ ही अपनी राय नीचे कमेंट्स में ज़रूर साझा करें। वैसे दोस्तों हमारे वीर सैनिकों के लिए दो शब्द नीचे कमेंट्स में ज़रूर कहें। तो दोस्तों आपको क्या कहना है हमारे भारत की इस कार्रवाई को लेकर, नीचे कमेंट्स में अपनी ओपिनियन जरूर शेयर कीजिए। साथ ही दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए विजिटर हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल के साथ बने रहिए।